हेलो गाइस, आज का एनालिसिस बैंक निफ्टी से स्टार्ट करते हैं। बैंक निफ्टी को हम 30 मिनट के टाइम फ्रेम पर देख रहे हैं। बैंक निफ्टी के अंदर आप एक चीज़ देखिए, मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए ये जो बैंक निफ्टी की है, यहाँ पे इसने क्या ले लिया है, बैंक निफ्टी ने यहाँ पे सपोर्ट ले लिया है। बैंक निफ्टी ने यहाँ पे सपोर्ट लिया तो क्या हुआ, वैसे सपोर्ट इसका एक्यूरेट सपोर्ट जो था इसका वो कहाँ पे था, जो एक्यूरेट सपोर्ट थी इसकी वो यहाँ पे थी, क्योंकि इसने पिछले दिन जब 26 तारीख को ये क्लोज हुई थी तो इसने वहाँ पे सपोर्ट लिया था, पर ये थोड़ा सा पहले सपोर्ट लेके वहाँ से चल चुकी है। अगर आप बड़े टाइम फ्रेम पर भी देखोगे तो आपको इसमें सपोर्ट दिखेगी। मैं आपको दिखा देता हूँ बड़े टाइम फ्रेम पर, ये देखिए कितनी अच्छी सपोर्ट लेके यहाँ से ये चल चुका है। तो अब हम इस, हमें इसमें करना क्या है, कहाँ पे सेल करना है, कहाँ पे बाय करना है, तो वो सब हम इसमें देखेंगे, निफ्टी में भी देखेंगे। अभी इसमें बने रहिए। मैं आपको बता देता हूँ, अगर निफ्टी, अगर बैंक निफ्टी सपोज आपको क्या मिलता है, बैंक निफ्टी आपको गैप अप ओपनिंग मिलती है, गैप अप ओपनिंग मिल गई आपको यहाँ के आसपास, यहाँ के आसपास आपको गैप अप ओपनिंग मिल गई बयालीस छः सौ दस, ये नोट कर लीजिए, बयालीस छः सौ दस का लेवल है ये। अगर यहाँ के आसपास आपको गैप अप ओपनिंग मिलती है और वहीं से आपको एक रेड कैंडल मिलती है, मतलब बियरिश कैंडल फॉर्म होने लगती है, एक बियरिश कैंडल आपको मिल गई, तो आपको क्या करना है, यहीं पे, यहीं पे एक सेलिंग की डिसाइड कर लेनी है आपने। मतलब यहाँ पे एक बियरिश कैंडल मिल गई आपको, ठीक है, यहाँ पे एक रेड कैंडल बियरिश कैंडल मिल गई, तो यहीं से आपको नीचे की तरफ का पुट प्लान कर लेनी है। बयालीस एक सौ सतासी के ये वाले आपके टारगेट आएंगे, ठीक है। अगर सपोज यहाँ पे भी आपको बियरिशनेस नहीं मिलती है, एक सेलिंग ट्रेड नहीं प्लान होती है, वैसे मुश्किल रहेगी इस लेवल पे, पर इस लेवल पर जाकर बहुत ज़्यादा चांसेस आपको एक छोटी सी ट्रेड मिल जाए। यहाँ पे अगर ये इसको ब्रेक करके ऊपर की तरफ चला गया, ऊपर की तरफ चला गया और तरतालीस हज़ार एक सौ सत्तर ये लेवल लिख लीजिए, ये रहा ये लेवल तरतालीस हज़ार एक सौ सत्तर। अगर तरतालीस हज़ार एक सौ सत्तर के आसपास आपको क्या मिलता है, इन लेवल के आसपास आपको एक रेड कैंडल मिलती है, यहाँ पे एक रेड कैंडल मिली आपको, तब आप नीचे की तरफ टारगेट रखेंगे। फर्स्ट टारगेट आपके इस स्विंग पर होंगे, ये वाली स्विंग है जो बयालीस छः सौ दस की जो स्विंग है, इस स्विंग पर आपके फर्स्ट टारगेट होंगे, ठीक है। और यहाँ पर तो अल्टीमेट आपको सेलिंग का देखना है, क्योंकि यहाँ पे सेलर बैठे हुए हैं, यहाँ पे सेलर बैठे हुए हैं। क्या है, अगर तरतालीस हज़ार चार सौ अड़तालीस के आसपास मार्केट आती है तो आपको क्या करना है, सेलिंग करनी है। यहाँ पे अगर बियरिशनेस दिखे तब सेलिंग करनी है आपको, यहाँ तक के टारगेट। मैं क्यों कल ऐसा कह रहा हूँ, क्योंकि मार्केट गैप अप ओपनिंग होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, क्योंकि सपोर्ट ले चुकी है मार्केट, सपोर्ट ले चुकी है तो क्या होगा, मार्केट क्या कर चुकी है, सपोर्ट ले चुकी है। और आपने बाइंग का कब देखना है, बाइंग का मैं बता देता हूँ आपको। अगर मार्केट, अगर मार्केट क्या करती है, यहाँ के आसपास पंद्रह मिनट की ग्रीन कैंडल दे देती है, यहाँ इससे पहले बयालीस हज़ार छः सौ दस से पहले तो आपको बाइंग का बिल्कुल नहीं सोचना है, बाइंग का नहीं सोचना। बयालीस हज़ार छः सौ दस के आसपास अगर ग्रीन कैंडल आ गई, मतलब एक ग्रीन कैंडल दिखी आपको, कैंडल कौन सी दिखी, एक ग्रीन कैंडल दिखी आपको यहाँ पे, ये वाली एक ग्रीन कैंडल पंद्रह मिनट की ग्रीन कैंडल क्लोजिंग दिखी, तब आपको बाइंग ट्रेड देखनी है और तरतालीस हज़ार एक सौ सत्तर के टारगेट दिखेंगे आपको।
या फिर आपको बिल्कुल फ्लैट ओपनिंग दिखे, यहाँ पे यहाँ पे फ्लैट ओपनिंग दिखी तब जाके आप एक बाइंग ट्रेड कर सकते हैं, थोड़ा सा रुकने के बाद, एक ग्रीन कैंडल बनने के बाद, नहीं तो इतना कोई ट्रेड नहीं करनी है निफ्टी बैंक के अंदर। और मेरे ग्रुप में जुड़े रहिए, नंबर है 8930165253, इस पर व्हाट्सएप मैसेज कर दीजिए मुझे, मैं आपको अपने whatsapp group में जोड़ दूंगा। वहाँ पे मैं डिटेल में बताता रहूँगा कि कब बाइंग ट्रेड करनी है, कब सेल की ट्रेड करनी है। तो अब देख लेते हैं निफ्टी का, निफ्टी के अंदर देख लेते हैं हम क्या करना है निफ्टी में। निफ्टी में बिल्कुल सीधा सा है। निफ्टी में आप देखिए, निफ्टी में एक चीज़ दिखा देता हूँ। निफ्टी में भी मैं आपको इस क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि मार्केट ना इस टाइम बिल्कुल सपोर्ट पे आ चुकी है। देखिए यहाँ सपोर्ट ले चुका है और अमेरिकन बाज़ारों में तेज़ी है, अमेरिकन बाज़ारों में तेज़ी है और निफ्टी सपोर्ट पे है, बैंक निफ्टी भी सपोर्ट ले चुका है, तो मार्केट चलने की कगार पर है, मैं इसीलिए कह रहा हूँ आपको। तो हमने क्या करना है, अगर सपोज मार्केट फ्लैट ओपनिंग आती है, वैसे तो फ्लैट ओपनिंग नहीं है, गैप अप ओपनिंग होगी, गैप अप ओपनिंग होगी, सपोज यहाँ के आसपास गैप अप ओपनिंग होगी तो हर कोई प्रॉफिट बुक करेगा, प्रॉफिट बुक करेगा, यहाँ से सेलिंग आएगी, तो आपको उस सेलिंग में नहीं जुड़ना है, कभी आप उस सेलिंग में जुड़ जाओ ना, उस सेलिंग में नहीं जुड़ना। यहाँ से प्रॉफिट बुकिंग आएगी, नीचे की तरफ आएगा मार्केट, यहाँ के आसपास आएगी और यहाँ के आसपास से दोबारा टर्न लेके जंप करेगी ऊपर की तरफ, पीछे की तरफ मार्केट जंप कर जाएगी, ठीक है। तो आपने यहाँ से सेलिंग भी नहीं करनी, आपने यहाँ से बाइंग भी नहीं करनी। बाइंग कब करनी है आपने, मैं बता देता हूँ। अगर मार्केट सपोज यहाँ के आसपास मिल जाए आपको तब बाइंग करनी है आपने, नीचे की तरफ आके यहाँ आ जाए तब आपने यहाँ पे बाइंग करनी है। जो इसका आज का लेवल है उसी के लेवल के आसपास से, मतलब जो इसका कल का लो लगा था वहाँ के आसपास से बाइंग। अगर वहाँ पे नहीं आती, ये ऊपर की तरफ चलना स्टार्ट कर दी, एक बार तो नीचे आएगी, यहाँ पे नीचे आके रिटेस्ट करेगी। अगर यहाँ पे आके भी आपने बाइंग कब करनी है इसमें, जब ये वाली स्विंग, ये लोग स्विंग को ब्रेक कर देगा ना, इस स्विंग को ब्रेक करेगा, यहाँ तक के छोटे से टारगेट मिलेंगे आपको चालीस पचास पॉइंट के। पर अगर ये इस स्विंग को ब्रेक करता है, अट्ठारह हज़ार सत्ताईस की स्विंग को जब ब्रेक कर देगा ना अपनी पिछली स्विंग को, आप देखिए मार्केट हमेशा लोअर लो लोअर हाई बना के चलती है। ये लोअर हाई बनाया मार्केट ने, एक सेकंड, मार्केट ने क्या बनाया, ये लोअर हाई बनाया, फिर ये लोअर हाई बनाया। अब ये, अब अगर मार्केट में रिकवरी है तो मार्केट क्या करेगी, इस लोअर हाई को उसने ब्रेक करना पड़ेगा। जब इस लोअर हाई को ब्रेक कर देगा तब हम यहाँ के तक के टारगेट लेंगे, ठीक है। तब ये ध्यान में रखना है आपने, इस लोअर हाई को हमने क्या होने देना है, इस लोअर हाई को हम क्या करेंगे, इस लोअर हाई के ब्रेक होने का वेट करेंगे। ये लोअर हाई, ये लोअर हाई, अब ये लोअर हाई जब तक ब्रेक नहीं होगा, ये लोअर हाई जब तक ब्रेक नहीं होगा तब तक इसमें बाइंग की मोमेंटम नहीं दिखेगी। हाँ ये है, सेलिंग नहीं कर सकते पर बाइंग भी नहीं कर सकते। बाइंग कब करेंगे, जब इससे ऊपर ब्रेक हो जाएगी। अट्ठारह हज़ार सताईस का लेवल याद रखिए, अठारह हज़ार सताईस, अठारह हज़ार तीस के ऊपर क्लोजिंग चाहिए हमको।
पंद्रह मिनट कैंडल की, जब यहाँ पे क्लोजिंग आ जाएगी तब यहाँ के टारगेट आराम से मिलेंगे, अठारह एक सौ पचास के आसपास के टारगेट आपको मिलेंगे। ये था निफ्टी बैंक निफ्टी का एनालिसिस। और एनालिसिस ये है, अगर आप ग्रुप में जुड़े रहेंगे तो मैं आपको लाइव अपडेट देता रहूँगा, आपको क्या करना है क्या नहीं करना है। चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करिए, हमारे whatsapp group में जोड़िए अपने दोस्तों को। Thank you, bye bye.